मेरा नाम है मीरू केवड, प्रात्मिक शाला कन्नाउच, रिकास खंड भरतपूर, 36 गड़ से आई हूँ, कोरिया जिले से और मैंने ZIIET के बारे में प्रशिशन के दोरान मुझे पता चला था इसमें है सुनि निवेश नवाचार, इसमें बिल्कुल भी इनवेश्ट नहीं करना है और अपने आइडिया के बारे में बताना है मैंने ट्रेणिंग के दौरान जो भी सीखा और जो भी इसके दौरान मेरे को जानकारी मिली मैंने जैसे ही स्कूल में गई और स्कूल में जाते ही मैंने उनको प्रत्पिया शुरू कर दी मैंने एक खाली कार्टून का वक्ष लिया जो स्कूलों में सोया प्राक्त होता है उसे जो कार्टून खाली होता है मैंने उस कार्टून को लिया और उस कार्टून में जो हमारे 36 गड़ सासन से NGML कारिक्रम कुछ समय पहले पिछले सत्र में हुआ था जो अब लगभग सभी स्कूलों में बंद हो गया है मैंने उसी पर जो कार्ड हमको सासन के दोरान उपलगद हुए थे NGML के लिए जिसके सासन है इतना खर्च किया था और अतरिक कख्ष बनवाया डेंटिंग पेंटिंग करवाया परन्तु कोई लाव हमको बच्चों के उपर कोई गुणवत्ता नजर नहीं आ रही थी पिर लगभाब वो शुन्य हो गया था मैंने उन्हीं कार्डों का उप्योग किया मैंने बच्चों को अपनी गतिवीदी के दोरान बच्चों को उस रूम में भेजा मैंने कहा आपको जो भी कार्ड पसंद हो सिर्फ उन्हीं कार्ड को उठा के लाना बच्चे गये और उनक इसा कार्ड को देखते ע। धो कि स्कार्ड में, ऑर फिर अधर बच्चा जो चार भाके उसके बारे में ब opposition जो चार भाके म fries उसके बारे में भाद्ण आप बक्चायर जो रॉड़ा से फिर्म स्क्राइस praघोपधी आफ्ण धीर स्क्राइब शुरू हो जाती, इसके बाद में दूसरे बच्चे आया, उसने क्या किया कि कुत्ते वाली कार्ड उठाई, परंतु मैंने पूछा बेटा ये क्या है, उसने कहा मेड़ा ये बकरी है, मतलब वो बच्चा उसके विशय में सुन्य है, उसकी पहचान जो है, जानवर की कारी है, तो एक दूसरे से मिलकर ही शिख्षा प्राक्त कर सकते हैं, मैंने बस यही प्रत्किया दी इसमें मुझे बहुत सारा लाव प्राक्त हुआ है, मैंने अपने इसकूल में एक चार्ट बनाया, उस चार्ट में बच्चे ने जॉन सा कार्ट उठा के लाया, मैंने उस क हिस्त लिश्ट के आदहार पर मैंने कि बच्चे की गुरोक्ति में सुधार लाना सुरू किया. यदि बच्चे की रुची जानवर में है तो मैंने उनको जानवरों की जानकारी सबसे पहले दी ताकि वो और बच्चो को जानकारी दे सके दूसरा जो बच्चो की पार्यवरण में जानकारी है तो वो पार्यवरण से संबंधित जैसे दिशाएं कितनी होती है हमारे आसपास कौन से पेड़ पौधे लगे हुए हैं, उनमें फूल किस मौसम में आता है, कौन सा फल कब खाते हैं, ठंडी का मौसम किस महीने में आता है, ये सब की जानकारी एक दूसरे के जलिए मैंने बच्चो को दिलवाई आपश में रुख चर्चा करते हैं और जो जा हुआ है हमारी सिख्षा जगत में, और सिख्षा जगत का जादू ही है ये, कि बच्चो की गुडवत्ता में बिन प्रते दिन सुहार होता जाला है, धन्यवाद अर्विंदो सोसाइटी, जिनू ने मुझे इतना बड़ा मंच प्रदान किया, और आज मैं दिल्ली में इतने बड़े मंच के उर्षकार के लिए आमंत्री थीनू, धन्यवाद